Hello dear student, welcome to online class subject geography. मैं अजय सर। हाँ तो बच्चों, हम बात कर रहे थे हमारे Geography के आठ chepter कंप्लीट हो चुके हैं और हमारा नवा chepter शुरू होने जा रहा है जिसका नाम है द्वितीयक व्यवसाय, अर्थात secondary occupations, द्वितीयक व्यवसाय। जैसा कि हमें पता है बच्चों, सातवें chepter हमने प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, चतुर्थक और पंचम व्यवसाय के बारे में हम पढ़ चुके थे। अब ये नवा पार्ट जो है हमारा द्वितीयक व्यवसाय से संबंधित है, अर्थात द्वितीयक व्यवसाय वे होते हैं जो प्राथमिक व्यवसायों से प्राप्त विभिन्न प्रकार के कच्चे माल को शुद्ध करके, परिष्कृत करके, उसका रूप परिवर्तन करके एक नए वस्तु का आकार देते हैं। ऐसे औद्योगिक क्रियाओं को या उद्योगों को ही द्वितीयक व्यवसाय की श्रेणी में रखा जाता है, जिसमें बहुत सारे उद्योग आते हैं। तो आज उसी के बारे में हम बात करेंगे बच्चों। तो देखिए बच्चों, ध्यान से देखिए कि संपूर्ण आर्थिक क्रियाएं, चाहे वो प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या चतुर्थक हों, सभी का कार्य क्षेत्रीय संसाधनों की प्राप्ति और उनके उपयोग का अध्ययन करना है। चाहे कोई सा भी व्यवसाय हो, उन सभी का कार्य जो होता है वो क्षेत्रीय संसाधनों की प्राप्ति जो क्षेत्र आधार पर मिलते हैं और उनके उपयोग का अध्ययन करना है। ये संसाधन मनुष्य के जीवित रहने के लिए आवश्यक हैं। विभिन्न प्रकार के जितने भी संसाधन हैं वो मानव के जीवित रहने के लिए आवश्यक हैं। उन सभी क्रियाओं को द्वितीय व्यवसाय कहते हैं, अर्थात उन सभी क्रियाओं को या कार्यों को द्वितीय व्यवसाय कहते हैं जिनके अंतर्गत प्राकृतिक संसाधनों को परिष्कृत करना, उनका रूप बदलना, परिष्कृत यानी शुद्ध करना, ये तथा जीवन यापन के लिए अधिक उपयोगी बनाने संबंधी क्रियाएं संपन्न होती हैं। द्वितीयक आर्थिक गतिविधियों के द्वारा प्राथमिक संसाधनों का मूल्य बढ़ जाता है। द्वितीयक व्यवसायों को दस मुख्य समूहों में बांटा जा सकता है। सबसे पहला है इंजीनियरिंग उद्योग, जिसमें बहुत सारे इंजीनियरिंग उद्योगों के सामान वगैरह बनते हैं। निर्माण उद्योग, तीसरा है इलेक्ट्रॉनिक उद्योग, चौथा है रासायनिक उद्योग, रसायन वगैरह बनाए जाते हैं। पांचवा है शक्ति उद्योग यानी ऊर्जा के संसाधन। छठवां है वस्त्र उद्योग, सातवां है भोजन व पेय पदार्थ उद्योग, आठवां है धातु कर्म उद्योग, नौवां है प्लास्टिक उद्योग और दसवां है परिवहन संचार उद्योग। परिवहन और संचार के साधनों का जिसमें निर्माण होता है। और धातु कर्म का मतलब होता है विभिन्न प्रकार की धातुएं बनाई जाती हैं। सबसे पहली बात आती है अब इसमें विनिर्माण उद्योग। विनिर्माण उद्योग का अर्थ होता है कि प्राथमिक उत्पादन से प्राप्त कच्ची सामग्री को शारीरिक अथवा यांत्रिक शक्ति द्वारा यानी मशीनों द्वारा परिचालित औजारों की सहायता से पूर्व निर्धारित एवं नियंत्रित प्रक्रिया द्वारा, पहले से निर्धारित और नियंत्रित प्रक्रिया द्वारा किसी इच्छित रूप, आकार या विशेष गुण धर्म वाली वस्तुओं में बदलना है। तो कहने का मतलब यही है, विनिर्माण का मतलब होता है प्राथमिक उत्पादन से प्राप्त कच्ची वस्तुओं का रूप परिवर्तन करना।
विनिर्माण उद्योग के नाम से अक्सर यह भ्रांति हो जाती है कि यह केवल बृहद स्तर का उद्योग है। विनिर्माण उद्योग के नाम से हम लोग ज़्यादातर हम सोचने लग जाते हैं कि ये तो बड़े बड़े उद्योग की बात हो रही है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। इस उद्योग को किसी भी स्तर पर आरंभ किया जा सकता है, किसी भी स्तर पर। इस अर्थ में अति साधारण वस्तुओं यथा मिट्टी से मिट्टी के बर्तन, खिलौने बनाने से लेकर भारी से भारी निर्मित वस्तुएँ जैसे बड़ी बड़ी मशीनें, पानी के बड़े बड़े जलयान, भारी रसायन बनाने वाली संबंधी आदि सभी उद्योग सम्मिलित हैं। सम्मिलित हैं। निर्माण उद्योग में प्रयोग किए जाने वाले पदार्थ प्राकृतिक दशा में कच्चा माल कहलाते हैं। अंडरलाइन कर लेना कि निर्माण उद्योग में प्रयोग किए जाने वाले जितने भी कच्चे पदार्थ होते हैं प्राकृतिक दशा में कच्चा माल कहलाते हैं, जैसे धातु, अयस्क, लकड़ी, कपास आदि। ये असंशोधित पदार्थ भी होते हैं। असंशोधित का मतलब ये कच्चे होते हैं, जैसा प्रकृति से हमें प्राप्त होते हैं। जैसे इस्पात, इसमें यंत्र व कलपुर्जे बनाए जाते हैं। इससे चिरी हुई लकड़ी जिससे कागजी लुगदी बनाई जाती है, कपास का धागा जिससे वस्त्र बुना जाता है। तो ये असंशोधित पदार्थ भी होते हैं। किसी भी देश में निर्माण उद्योग के विकास के साथ ही उसकी राष्ट्रीय आय बढ़ती है। कहने का मतलब जिस देश में उद्योग, निर्माण उद्योगों का विकास अधिक होता है, उस देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है और वह देश विकसित होता जाता है, विकसित होता जाता है। औद्योगिक विकास देश की आर्थिक संपन्नता का मापदंड होता है। जितना भी औद्योगिक विकास है वो देश की आर्थिक संपन्नता का मापदंड होता है। विश्व के सभी विकसित देश जैसे संयुक्त राज्य America, Japan, Germany, Great Britain आदि औद्योगिक दृष्टि से विकसित देश हैं। तो ये कहने का मतलब जितने भी बड़े बड़े विकसित देश हैं वो सब औद्योगिक दृष्टि से विकसित हैं, क्योंकि इनमें उद्योगों का विकास अधिक है। इसी कारण यूरोप में औद्योगिक क्रांति के कारण ही सबसे ज़्यादा विकास हुआ और यूरोप में भी वो ग्रेट ब्रिटेन वह देश सबसे ज़्यादा अग्रणी है औद्योगिक दृष्टि से, और इसी के आधार पर ये विकसित देश कहलाते हैं। अब आता है बच्चों उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक, कि ये उद्योग हैं कहाँ स्थित होते हैं, कैसे होते हैं, इन सब के कारक होते हैं। तो उद्योगों की स्थापना केवल उन्हीं स्थानों पर हो सकती है जहाँ उनके विकास के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाएँ उपलब्ध हों। उद्योगों के लिए आवश्यक दशाएँ जहाँ पाई जाती हैं, भौगोलिक हों या भौतिक हों या पूंजीगत हों, वहीं पर उद्योग स्थापित होते हैं। उद्योगों की अवस्थिति और विकास को प्रभावित करने वाले कारकों को आरेख नौ पॉइंट एक में दर्शाया गया है।
उद्योगों की अवस्थिति को निम्न कारक प्रभावित करते हैं। देखिए नौ पॉइंट एक वाले जो कारक हैं, ये सभी कारक हैं जो उद्योगों की स्थिति को प्रभावित करते हैं, जैसे कुशल श्रम, बाज़ार, परिवहन, संचार, शक्ति के साधन, कच्चा माल, सरकारी नीतियाँ, उच्च तकनीकी, जलवायु, जलापूर्ति और पूंजी। तो बच्चों आइए हम देखते हैं इनका विस्तार से वर्णन है। सबसे पहला कारक है कच्चा माल। जैसा कि हमको पता है कि मानव की रीढ़ की हड्डी मानव के शरीर को आधार प्रदान करती है, ऐसे ही किसी उद्योग की रीढ़ की हड्डी कच्चा माल कहलाता है उसका। यानी किसी भी उद्योग को खड़ा करने के लिए कच्चे माल की आवश्यकता होती है और कच्चा माल जो है वो उद्योग की रीढ़ की हड्डी का काम करता है। तो किसी भी उद्योग के विकास के लिए कच्चा माल सुगमता पूर्वक यानी आसानी से पर्याप्त और सस्ती दर पर प्राप्त होना चाहिए। अतः अधिकतर उद्योग खानों, वनों, कृषि क्षेत्रों अथवा समुद्र तटीय क्षेत्रों के निकट ही अवस्थित हैं। जिन उद्योगों का कच्चा माल भारी इन वजनदार, सस्ता और जिनमें निर्माण के दौरान वज़न कम होना होता है, उनमें इसी तरह की प्रवृत्ति पाई जाती है। यानी ये कच्चे माल जिनको पक्के माल में परिवर्तित करने से उनका वज़न कम होता है, जैसे लोह इस्पात उद्योग है, एल्यूमिनियम है, तो उनमें इसी तरह की प्रवृत्ति पाई जाती है। ऐसा ना होने पर उनका जो परिवहन व्यय है वो बढ़ जाएगा, परिवहन भाड़ा जो है वो बढ़ जाता है। अधिकांश लोह इस्पात उद्योग कोयले की खानों के पास, लोहे की खानों के पास अथवा कोयला व लौह अयस्क की खानों के बीच किसी अनुकूल स्थान पर स्थापित किया जाता है। फल, सब्ज़ियाँ, दूध, मछलियाँ जैसे शीघ्र खराब होने वाले कच्चे माल पर आधारित उद्योगों को कच्चे माल के स्रोत के समीप ही स्थापित किया जाता है। जो शीघ्र खराब होते हैं ऐसे उद्योगों को उन्हीं के पास स्थापित किया जाता है। लेकिन कुछ वस्तुएँ ऐसी भी हैं जिनके निर्माण प्रक्रिया में भार में कमी नहीं होती। उदाहरण के लिए जैसे एक टन रुई, यानी एक टन रुई से एक टन सूत का निर्माण होता है। इसलिए जापान और ब्रिटेन में सूती वस्त्र उद्योग के लिए कपास संयुक्त राज्य अमेरिका, मिस्र और भारत से खरीदी जाती है, यानी आयात की जाती है। यानी जापान और ब्रिटेन में सूती वस्त्र कम होता है, सॉरी कच्चा माल कम होता है, इसलिए ये लोग, ये देश जो हैं वो यूएसए, भारत और मिस्र जैसे देशों से कपास आयात करते हैं, खरीदते हैं और कपड़े बनाते हैं। जापान जैसे कुछ देश ऐसे भी हैं जहां उद्योगों के विकास में कच्चे माल का विशेष महत्व नहीं है, लेकिन जापान की टेक्नोलॉजी और जापान की पूंजी इस बात का उदाहरण है कि विश्व में कच्चे माल को यह खरीदता है और विभिन्न प्रकार की नई नई टेक्नोलॉजी वाली वस्तुओं को बेचता है। जापान के अधिकांश उद्योग आयातित कच्चे माल पर ही आधारित हैं।
दूसरा आता है शक्ति के साधन। तो बच्चों देखिए, दूसरा कारक है शक्ति के साधन। शक्ति के साधन का सुचारू एवं सुगम रूप से मिलना उद्योगों के केंद्रीकरण और विकास के लिए आवश्यक है। शक्ति के प्रमुख साधनों में जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, जल विद्युत है, प्राकृतिक गैस और परमाणु ऊर्जा है। तो ये जो सभी साधन हैं, जहाँ पर आसानी से मिल जाते हैं, वहाँ उद्योग स्थापित होता है। <coughs> सॉरी। लौह इस्पात उद्योग जैसे भारी उद्योग कोयले से शक्ति प्राप्त करते हैं। किससे प्राप्त करते हैं? कोयले से। कोयले को जला करके लोहे को पिघला पिघलाया जाता है और शुद्ध किया जाता है। ऐसे उद्योग जो हैं, ये कोयले की खानों के समीप स्थापित किए जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस व यूरोपीय देशों के अधिकांश लौह इस्पात केंद्र कोयला खदानों के पास ही अवस्थित हैं। भारत के प्रमुख लौह इस्पात केंद्र दामोदर घाटी में, दामोदर नदी घाटी में झरिया और रानीगंज। ये कोयला की खदानों के निकट स्थापित हैं। एल्युमिनियम उद्योग सस्ते जल विद्युत उत्पादक क्षेत्रों में स्थापित किए जाते हैं। जो एल्युमिनियम उद्योग है, वो ज़्यादातर जहाँ पर सस्ती जल विद्युत उत्पादक क्षेत्र हैं, वहाँ पर प्राप्त स्थापित किए जाते हैं। जल विद्युत का तारों के माध्यम से संप्रेषण, यानी बिजली बिजली का संप्रेषण तारों के माध्यम से तथा पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का पाइपलाइन द्वारा आसानी से परिवहन की सुविधा के कारण उद्योगों का क्या हो गया है, विकेंद्रीकरण, यानी उद्योग कहीं भी स्थापित किए जा सकते हैं। यही कारण है कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस उत्पादक प्रदेश बड़े औद्योगिक क्षेत्र नहीं बन पाए हैं। तो जितने भी पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस है, इनको क्या है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ले जाया जा सकता है, पहुंचाया जा सकता है। तीसरा है परिवहन व संचार के साधन। तो बच्चों देखिए, तीसरा कारक किस तरीके से उद्योगों को प्रभावित करता है कि कच्चे माल को कारखानों तक लाने तथा तैयार कारखानों में जो तैयार माल होता है उसको बाजार तक पहुँचाने के लिए तीव्र व सक्षम परिवहन सुविधाएँ औद्योगिक विकास के लिए अत्यावश्यक हैं। परिवहन लागत का औद्योगिक इकाई की अवस्थिति में महत्वपूर्ण स्थान होता है। परिवहन भाड़ा, माल भाड़ा जो होता है, उसका औद्योगिक इकाई की जो अवस्थिति होती है उसमें महत्वपूर्ण स्थान होता है। यानी कहने का मतलब जिस स्थान से भाड़ा ज़्यादा लगता है वहाँ पर उद्योगों की स्थापना नहीं की जाती है, जहाँ पर माल भाड़ा कम आता है वहाँ पर ही उद्योगों की स्थापना की जाती है। पश्चिमी यूरोप और उत्तरी अमेरिका के पूर्वी भागों में विकसित परिवहन तंत्र के जाल की वजह से ये सदैव इन क्षेत्रों में उद्योगों का जमाव है। एशिया, अफ्रीका व दक्षिणी अमेरिका के अधिकांश देशों में परिवहन के साधनों की कमी के कारण यहाँ औद्योगिक विकास भी कम हुआ है। परिवहन के साधनों की भांति यानी तरह भी संचार के साधन जैसे डाक है, तार है, टेलीफोन, ईमेल और इंटरनेट आदि भी औद्योगिक विकास में सहायक होते हैं। यानी विभिन्न प्रकार की सूचनाएँ पहुँचाने के लिए, आदान प्रदान करने के लिए संचार के साधनों की आवश्यकता पड़ती है। इनसे उद्योग संबंधी सूचनाओं का आसानी से आदान प्रदान हो जाता है। चौथा पॉइंट है बाजार।
उद्योगों की स्थापना में सबसे प्रमुख कारक उसके द्वारा उत्पादित माल के लिए बाजार का उपलब्ध होना है, यानी जहाँ पर ये माल बेचा जाता है। बाजार से तात्पर्य उस क्षेत्र में तैयार वस्तुओं की मांग और वहाँ के निवासियों की क्रय शक्ति से है। विकसित देशों के लोगों की क्रय शक्ति अधिक होना तथा सघन बसे होने के कारण बृहद वैश्विक बाजार है। दक्षिणी या दक्षिण पूर्वी एशिया के सघन बसे प्रदेश में बृहद बाजार उपलब्ध कराते। कहने का मतलब जहाँ लोग ज़्यादा पाए जाते हैं वहाँ उनकी क्रय शक्ति, खरीदने की शक्ति जो ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए वहाँ बड़े बाजार पाए जाते हैं। जिसका एक उदाहरण है हमारा भारत। भारत का जो बाजार है पूरा, वो बहुत बड़ा बाजार है। पांचवा पॉइंट है कुशल श्रमिक। यद्यपि निर्माण उद्योग तेजी से यंत्रीकरण यानी मशीनों और स्वचालन की वृद्धि होती जा रही है, फिर भी उद्योगों में अभी भी कुशल श्रमिक यानी पढ़े लिखे और प्रशिक्षित श्रमिकों की अति आवश्यक अधिक आवश्यकता होती है। कंप्यूटर नियंत्रण प्रणाली से युक्त, कंप्यूटर से चलने वाले स्वचालित कारखाने जितने भी हैं, जिनमें मशीनों को सोचने के लिए विकसित किया गया है, पूरे विश्व में नज़र आने लगी हैं। तो विभिन्न प्रकार की मशीनों का उपयोग हो रहा है तो उनको भी चलाने के लिए कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है। छठवां पॉइंट आता है आपका पूंजी। पूंजी यानी पैसा, कि किसी भी उद्योग की स्थापना और संचालन के लिए पर्याप्त पूंजी होना अनिवार्य है। किसी भी उद्योग की स्थापना के लिए कारखाना लगाने, मशीन व कच्चा माल खरीदने, मजदूरों को वेतन देने के लिए पूंजी की आवश्यकता होती है। विकासशील देशों में पूंजी की कमी के कारण आशातीत औद्योगिक विकास नहीं हो पाया है। यानी जहाँ पूंजी नहीं होती वहाँ पर सही तरीके से विकास नहीं हो पाता है। इसके बाद बच्चों हम कल पढ़ेंगे, आज के लिए इतना ही है। जलापूर्ति को कल पढ़ेंगे। आज के लिए धन्यवाद। Thank you.